Hello and welcome to Delhi Bytes. Teaching aptitude यानी कि शिक्षण अभिरुचि के लेक्चर नंबर सिक्स में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि ये जो सीरीज है वो किन के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है, जो डिफरेंट B.Ed एंट्रेंस एग्जाम हो या फिर B.Ed स्पेशल एजुकेशन के एंट्रेंस एग्जाम में इस बार इन्वॉल्व होने वाले हैं, चाहे कोई भी यूनिवर्सिटी हो, शर्त बस इतना है कि वहाँ पे Teaching Aptitude सिलेबस का पार्ट होना चाहिए। तो इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे Bloom's Taxonomy यानी कि ब्लूम का वर्गीकरण। तो चलिए हम लोग देखते हैं ब्लूम ने कौन सी टेक्सोनॉमी दी है। बेंजामिन ब्लूम ने टेक्सोनॉमी दी जिसे उन्होंने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया, cognitive, affective और psychomotor. उससे पहले हम लोग ये देखेंगे कि ये टेक्सोनॉमी हम लोग पढ़ क्यों रहे हैं, इसका क्या मतलब है। तो देखिए, बेंजामिन ब्लूम का कहना था जो भी एक बच्चा है जो वो नॉलेज गेन करता है, जो भी चीज़ें वो गेन करता है, एक स्कूल में नॉलेज हो, वैल्यूज हो, जो भी चीज़ें सीखता है, वो सभी चीज़ें अगर वो सीखने के प्रोसेस को हम लोग डिवाइड करना चाहें तो तीन पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, जिसमें कि पहला है cognitive. Cognitive का मतलब क्या हुआ, माइंड। जो भी चीज़ें बच्चे लर्न करेगा, जो भी चीज़ें वो जानेगा, जो भी ज्ञान प्राप्त करेगा, उसे उन्होंने cognitive डोमेन के अंदर रखा। देन सेकेंड क्या है, affective डोमेन। Affective डोमेन के अंदर ब्लूम का कहना था कि ये चीजें आ जाएगी जो बच्चों का इमोशन है, एटीट्यूड है, फीलिंग्स है। यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं जो बच्चे फील कर रहे हो, जो उनका इमोशंस है, उसको उन्होंने इसमें बांटा कि किसी चीज को पढ़ने के लिए, कोई भी टॉपिक यदि चल रहा है तो उसको पढ़ने के लिए बच्चों का इमोशन जरूरी ऑफ कोर्स होता है। मैंने पहले भी कह रखा है कि अगर एक बच्चा चाह ले कि मुझे नहीं पढ़ना है, उसकी फीलिंग नहीं है उस टॉपिक को लेकर, आप कितनी भी अच्छे मेथड्स, टेक्निक्स यूज कर लीजिए, उस बच्चे को नहीं पढ़ा सकते हैं। तो इसीलिए फीलिंग्स, इमोशंस, एटीट्यूड्स जो एक चाइल्ड का होता है उसे ब्लूम ने affective डोमेन के अंदर रखा। नाउ थर्ड जो डोमेन उन्होंने डिवाइड किया वो क्या था, psychomotor. अभी तक हम लोगों ने किस चीज की बात की, माइंड यानी कि जो नॉलेज वो गेन कर रहा है, दूसरा उस बच्चे का एटीट्यूड कैसा है, इमोशन कैसा है। अब एक तीसरा डोमेन जो psychomotor है, इसमें उन्होंने क्या कहा, किसी भी स्किल को जो एक बच्चा सीखता है वो सभी चीजों को psychomotor के डोमेन के अंदर रखा गया। यहाँ पे बस एक चीज इंपॉर्टेंट हो जाती है psychomotor के डोमेन में, क्योंकि यहाँ पे बच्चा स्किल सीखेगा तो यहाँ पे मूवमेंट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये तीन डोमेन्स थे ब्लूम के टेक्सोनॉमी के, इसी पे डिवाइड किया है उन्होंने एक नॉलेज के पूरे प्रोसेस को कि एक बच्चा नॉलेज गेन करने के लिए इन तीन डोमेन्स को पैरेलली यदि लेकर चले और इसमें डेवलपमेंट करे पैरेलली, तो एक बच्चे का जो डेवलपमेंट होगा वो सबसे परफेक्ट और ऑलराउंड होगा।
ऐसा नहीं कि cognitive में कोई बच्चा बहुत अच्छा है और वो affective और psychomotor में अच्छा ना हो, तो यहाँ पे डेवलपमेंट प्रॉपर नहीं होगी। तो इसीलिए ब्लूम का कहना था कि इन तीनों ही डोमेन में एक बच्चे को हर तरीके से अच्छा परफॉर्म करना चाहिए सो that उसका ऑलराउंड डेवलपमेंट बहुत ही बढ़िया से हो। इसे हम लोग और डिटेल में आगे डिस्कस करेंगे। उससे पहले मैं बता दूं कि आपको Teaching Aptitude की लेक्चर की ये जो सीरीज है वो आपको हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। वहां पे आपको Teaching Aptitude B.Ed B.Ed special education करके एक प्लेलिस्ट मिलेगा। इस प्लेलिस्ट में आपको सारे लेक्चर सीक्वेंस वाइज मिल जाएंगे। साथ ही साथ लेक्चर्स को देखने के बाद आप हमारी वेबसाइट पे विजिट करिए Teaching Aptitude के मॉक्स को सॉल्व करने के लिए। उसके लिए आप विजिट करिए www.delhibytes.in पे, या फिर आप गूगल पे डायरेक्टली सर्च कर सकते हैं Delhi Bytes, और आप Delhi Bytes पे विजिट करके वहां पे आपको मॉक वाले सेक्शन में मॉक टेस्ट पे क्लिक करना है। देन आप जैसे ही मॉक टेस्ट पे क्लिक करेंगे आपको Teaching Aptitude करके पहला वाला ही मॉक मिल जाएगा। यहाँ पे स्टार्ट एग्जाम पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यदि आप वेबसाइट पे रजिस्टर नहीं है तो रजिस्टर पे क्लिक करके अपने आप को रजिस्टर करेंगे, अपना नेम, यूजर आईडी वगैरह फिल करके। अब जैसे ही आपने अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लिया, आप साइन इन पे क्लिक करके अपनी आईडी से लॉगिन करेंगे। लॉगिन करते ही आप यहाँ पे बाय नाउ वाले सेक्शन पे क्लिक करके Delhi Bytes सीटेट कोड यदि यूज करेंगे तो आपको 50% डिस्काउंट मिल जाएगा। तो आप विजिट करिए हमारी वेबसाइट पे सो that आप Teaching Aptitude के मॉक को लगाकर अपने परफॉर्मेंस को मल्टीपल टाइम बूस्ट करिए और एग्जाम में अपने सिलेक्शन को कंफर्म करिए। ना अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ये जो तीन डोमेन्स ब्लूम ने डिवाइड किए, इन तीन डोमेन्स को भी आगे फर्दर डिवाइड किया गया। जैसे कि cognitive डोमेन जिसका रिलेशन माइंड से था, उसे आगे remember, understand, apply, analyse, evaluate और क्रिएट में डिवाइड किया। देन affective जिसका रिलेशन था हमारे इमोशन से, हमारे फीलिंग से, उसे भी फर्दर डिवाइड किया गया है रिसीविंग, रिस्पॉन्डिंग, वैल्यूइंग, ऑर्गेनाइजिंग और कैरेक्टराइजेशन। ना थर्ड डोमेन जिसका रिलेशन था हमारे स्किल से, यानी कि इसके थ्रू हम लोग कोई पर्टिकुलर स्किल सीख सकते हैं, उसमें क्या-क्या चीजें दी गई, imitation, manipulation, precision, articulation, naturalisation. तो इसे अब हम लोग बारी-बारी से एक-एक करके देखेंगे। यहाँ पे आप लोग बस इस चार्ट को देख लीजिए कि कैसे कैसे डिवीजन किया गया है आगे फर्दर ब्लूम टेक्सोनॉमी का, जिसमें कि हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है cognitive डोमेन, बट हम लोग affective और psychomotor भी पढ़ते चलेंगे। बाकी हम लोग आगे चलते हैं और समझते हैं cognitive डोमेन को बेहतर ढंग से। cognitive डोमेन का सीधा मतलब संज्ञान से होता है, इसलिए इसे संज्ञानात्मक का कार्य क्षेत्र भी कहते हैं। यहाँ पे आपको दो डायग्राम्स दिख रहे होंगे, पहला जो 1956 में दिया गया था और दूसरा 2001 में दिया गया। ये जो 1956 का डायग्राम है इसे ब्लूम ने खुद से इस टेक्सोनॉमी को दिया था और 2001 वाला जो है इसे उनके कुछ फॉलोअर्स, कुछ स्टूडेंट्स ने या सहयोगी कह सकते हैं, उन लोगों ने इसमें कुछ मेजर चेंजेस किए, जो आपको देखने को मिल रहा होगा कि ब्लूम ने जो अपनी टेक्सोनॉमी दी थी उसमें सेकेंड हाईएस्ट सिंथेसिस को रखा था, लेकिन आगे चल के उनके जो स्टूडेंट्स थे उन्होंने इसे क्या कर दिया, क्रिएट वर्ड कह दिया और इसे हाईएस्ट लेवल ऑफ नॉलेज कह दिया, कॉग्निशन कह दिया। ना यहाँ पे एक और चेंज क्या है, इवेल्युएशन, जिसे कि ब्लूम ने highest level of cognitive domain कहा था उसे सेकेंड हाईएस्ट कर दिया उनके स्टूडेंट्स ने। बाकी देखा जाए तो दोनों ही चीजें एकदम सेम है, बस यहाँ पे नॉलेज को रिमेम्बर कह दिया गया है, कॉम्प्रिहेंशन को अंडरस्टैंडिंग कह दिया गया है। तो जो भी चीजें मैं एक्सप्लेन करूंगी ये दोनों ही डायग्राम पे एप्लीकेबल होगा बाकायदा, बस जो यहाँ सिंथेसिस में सेकेंड हाईएस्ट है वो वहाँ फर्स्ट एकदम टॉप हाईएस्ट चला जाएगा। तो चलिए हम लोग बात करते हैं एकदम नीचे से। कोई भी एक ऐसी थ्योरी ले लीजिए जैसे कि कोई टॉपिक आपको एक क्लासरूम में पढ़ाया जाए, तो चलिए हम लोग अलजेब्रा का ही एग्जाम्पल लेते हैं सो दैट आप लोग ज्यादा कनेक्ट कर पाए। ना अलजेब्रा, अलजेब्रा के अंदर बहुत सी चीजें ऐसी होती है जो पहले याद करवा दिया जाता है। For example plus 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 होता है, प्लस माइनस माइनस होता है, माइनस प्लस माइनस होता है, माइनस माइनस होता प्लस है लेकिन साइन माइनस का होता है और यहाँ पे साइन बिगर का होता है। यहाँ पे ये जो सिंपल अलजेब्रा के एडिशन है उसे सॉल्व करने के लिए ये चीजें आपको याद करवा दी गई। क्यों याद करवाया गया ये सारी चीजें अभी आपको एक्सप्लेन नहीं की जाती है और आप इसे लर्न भी कर लेते हैं। इसके बाद आपने उसे लर्न कर लिया ना, अब सेकेंड स्टेज जैसे ही आप अंडरस्टैंडिंग या फिर कॉम्प्रिहेंशन में मूव करेंगे, यहाँ पे अब आप क्या करेंगे, उसको अप्लाई करेंगे थोड़ा बहुत। जैसे कि कुछ क्वेश्चंस आपसे टीचर सॉल्व करवाएंगे। अभी नॉलेज में या रिमेंबर में आपको सिर्फ फॉर्मूला याद करवाया गया था कि प्लस माइनस होता माइनस है, साइन बिगर का यूज होता है, लेकिन अभी तक आपने यूज नहीं किया। लेकिन जैसे ही अंडरस्टैंडिंग वाले फेज में आप जाएंगे, यहाँ पे अब आप इस चीज को यूज करेंगे कि टू एक्स माइनस यहाँ पे यदि थ्री एक्स है तो माइनस एक्स होगा। यहाँ पे अब आप एग्जाम्पल्स के थ्रू समझने लगेंगे। इस फॉर्मूला पे बेस्ड आपको बहुत सारे कैलकुलेशन सॉल्व करवाए जाएंगे। तो आपको एग्जाम्पल्स दिखाए गए, तो अब आप क्या करेंगे, चीजों को अंडरस्टैंड करने लगेंगे। एक क्लासरूम के अंदर नॉलेज और कॉम्प्रिहेंशन तक आप करवा सकते हैं, बाकी के जो चीजें हैं उसमें स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा एक्टिव हो जाता है। ये दोनों जो ऐसा स्टेज है जिसमें क्लासरूम में टीचर बहुत ज्यादा एक्टिव होगा और स्टूडेंट बहुत कम एक्टिव होगा, नॉलेज में तो एकदम ही एक्टिव नहीं होगा और कॉम्प्रिहेंशन में थोड़ा बहुत एक्टिव होगा। लेकिन जैसे ही third, fourth, fifth, six stage की ओर हम लोग मूव करते हैं, यहाँ पे स्टूडेंट हाईली एक्टिव दिखेगा और टीचर एज अ फैसिलिटेटर ही प्रेजेंट रहेगा, यानी कि टीचर का रोल ना के बराबर हो जाएगा। अब यहाँ पे एप्लीकेशन यानी कि अप्लाई जो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे इसी में। अब यहाँ पे टीचर ने कुछ एग्जाम्पल्स दिए, अब बच्चा यहीं पे नहीं रुकेगा, अब वो खुद से बहुत सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करेगा और जो रूल उसे याद करवाया गया कि प्लस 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 होता है उसे अब वो अप्लाई करेगा डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस में। अब जब वो बहुत सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेगा तो अब वो एनालिसिस के ऑप्शन पे पहुंचेगा कि अच्छा क्यों ऐसा हो रहा है, क्यों प्लस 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 हो रहा है, प्लस माइनस माइनस हो रहा है, लेकिन साइन बिगर का हो रहा है, क्योंकि अब है ना बच्चा तोड़ तोड़ कर चीजों को समझने लग गया है। प्लस के अलग क्वेश्चन सॉल्व किए, माइनस के अलग सॉल्व किए। अब एनालिसिस का देखिए सिंपल मतलब होता है चीजों को ब्रेक करके समझना। अब उसने पूरी तरीके से पूरी अलजेब्रा को क्या किया, ब्रेक करके अच्छे से समझ लिया। अब जैसे ही उसने चीजों को समझ लिया अच्छे से, जैसा कि हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में भी डिस्कस किया था, जब बच्चा चीजों को तोड़ फोड़ कर समझ लेता है तो अब वो इस स्टेज में पहुंचने के बाद वो सिंथेसिस कर पाता है, यानी कि कैसे चीजों को जोड़कर अपने हिसाब से सॉल्व किया जाए। जब बच्चे ने डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस को सॉल्व किया, उसके बाद उसने जब एनालाइज किया कि अच्छा ये क्वेश्चन ऐसे सॉल्व हुआ, ये ऐसे हुआ, ये ऐसे हुआ, अब इन तीनों को मिलाकर कंबाइन करके एक ऐसा वे आउट ढूंढ लिया जिससे कि चाहे कोई भी क्वेश्चन हो, अगर इस प्रोसेस से सॉल्व करेंगे तो वो हो जाएगा। तो यही जो प्रोसेस बच्चे ने खुद के लिए यहाँ पे रिलीज किया, ये जो फॉर्मूला खुद के लिए सोचा, ये जो रास्ता खुद के लिए सोचा, यही सिंथेसिस कहलाया। बिकॉज उसने पहले चीजों को तोड़कर एनालिसिस में सीखा, अब जोड़कर ये समझ गया कि अच्छा इसको ऐसे यदि करेंगे तो ये इजीएस्ट वे होगा। तो यहाँ पे सिंथेसिस हो गया। उसके बाद इवेलुएशन, यहाँ पे बच्चे ने देख लिया कि हाँ सारी चीजें सही से मूव हो रही है, यही यहाँ पे ब्लूम टेक्सोनॉमी में इस सीक्वेंस में है। बाकी यहाँ पे एनालाइज के बाद तोड़कर जब चीजों को सीखा तो उसके बाद उसने पहले इवेलुएट किया कि अच्छा सारी चीजें ऐसे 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 वर्क कर रही है, देन उसे क्रिएट किया, तब इस स्टेज में पहुंचा। बस इतना ही डिफरेंस आता है। इसे एक इजी वे में और समझ सकते हैं कि नॉलेज या रिमेम्बर में कोई थ्योरी बच्चे को पढ़ाई गई, उसके बाद एग्जाम्पल्स के थ्रू अंडरस्टैंड करवाया गया कि हाँ देखो ये वाली जो थ्योरी आपने लर्न की थी उसको ऐसे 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 समझ सकते हैं। अब बच्चे ने एग्जाम्पल्स के थ्रू उस थ्योरी को समझ लिया, अब कभी भी उसके जीवन में कभी भी जरूरत पड़ेगी तो उसे वो अप्लाई करेगा, जब वो अप्लाई करेगा तो देखिए क्लासरूम सिनेरियो में जब आप कुछ पढ़ाते हैं तो वो कुछ अलग वे में आता है, लेकिन रियल लाइफ में जब डील करना होता है तो हो सकता है कि अलग टाइम में डील करना पड़े। फॉर एग्जाम्पल आप यदि ये बताएं कि अपने दोस्तों के साथ हमेशा लॉयल रहना चाहिए और चोरी नहीं करनी चाहिए, हो सकता है आपने क्लासरूम में ये बताया, लेकिन उस बच्चे के सामने रियल लाइफ में ऐसा सिचुएशन आए कि उसका जो फ्रेंड है वो चोरी करने को कह रहा है। अब वहां पे वो बच्चा कंफ्यूज हो जाएगा कि मैं चोरी करूं क्योंकि ये गलत चीज है, मैं दोस्त का साथ छोड़ूं ये भी गलत चीज है। तो ये बच्चे पे डिपेंड करता है। तो बच्चा यहाँ पे खुद से अप्लाई करेगा अपने लाइफ में कि उसे कैसे चीजों को करना है। जब अप्लाई करेगा तो बच्चा एनालाइज करेगा, क्योंकि उसने कोई काम कर दिया तो अब वो उस चीज पे देखेगा कि उसका क्या इफेक्ट हुआ। अब जब उस एनालिसिस को वो देख लेगा उसके बाद वो इवेलुएट करेगा, अच्छा इसका ऐसा ये हुआ लेकिन अगली बार मैं ऐसा करूंगा। तो वो एक क्रिएशन कर लेता है अपने माइंड में, एक सिंथेसिस कर लेता है कि आइंदा से कभी मेरे सामने ऐसा कुछ हुआ तो मुझे कैसा रिएक्ट करना है। तो ये इस तरीके से वर्क करती है ब्लूम की cognitive डोमेन की थ्योरी। बाकी अगर आगे मूव करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ चीजें दिख जाएगी, एक्शन, वर्ब्स और एक्टिविटीज, यानी कि एक्टिविटीज जैसे कि आप कैसे ये जो रिमेंबर, फॉर एग्जांपल मैं बता रही हूँ, यहाँ पे जो रिमेंबर पहला स्टेज था उसको आप यदि क्लासरूम में एग्जीक्यूट करना चाहते हैं तो आप लेक्चर्स का सहारा ले सकते हैं, लेक्चर्स के थ्रू बच्चों को चीज़ें याद करवा सकते हैं, विजुअल्स का यूज़ कर सकते हैं, वीडियो, ऑडियो, एग्जाम्पल्स, इन सभी का यूज़ करके आप चीज़ें बच्चों को मेमोराइज करवा सकते हैं। और बच्चों से यदि आपको पूछना है रिमेंबर से रिलेटेड क्वेश्चन जो कि सबसे लोवेस्ट है, तो आप कैसे क्वेश्चंस करेंगे कि आप एक लिस्ट बताइए, किसी चीज़ का लिस्ट बताने को कह दिया कि लिस्ट बताइए कौन-कौन से एनिमल्स होते हैं, या डिफाइन करिए डोमेस्टिक एनिमल क्या होता है, याद करके बताओ डोमेस्टिक एनिमल मैंने क्या बताया था। अच्छा यहाँ पे बहुत सारे एग्जाम्पल्स है, इसमें से कौन सा डोमेस्टिक एनिमल है, आइडेंटिफाई करने को कह रहे हैं। तो ये सभी क्या हो गए, रिमेंबर के अंदर आ गए, क्योंकि यहाँ पे सारी ही चीजें बच्चों को मेमोराइज करवा दी गई है। अभी डोमेस्टिक एनिमल का उसे डेफिनेशन पता है, उसके बेसिस पे बस वो चूज कर पा रहा है, बिकॉज उसे याद करवाया गया है कि domestic animal dog, cat, rabbit ये सभी हैं। अब उसको जैसे ही ऑप्शंस में दिख गया तो वो ढूंढ लिया, अच्छा ये वाला है, लेकिन अभी वो पूरी चीजें समझ नहीं पा रहा है कि क्यों डॉग यहाँ पे डोमेस्टिक एनिमल है, जिसका डेवलपमेंट आगे चल के अंडरस्टैंडिंग में होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कौन-कौन से एक्शंस वर्ब के थ्रू आप चीजों को क्लासरूम में एग्जीक्यूट करवा सकते हैं और कौन-कौन सी एक्टिविटीज है जो कि एक बच्चा इस पूरे cognitive डोमेन के डेवलपमेंट में करता है। नाउ अब हम लोग आगे मूव करते हैं और देखते हैं अफेक्टिव डोमेन, यानी कि भाव विषयक का कार्य क्षेत्र। जैसा नाम है भाव, उसी तरीके से भाव यानी कि एक बच्चे की फीलिंग, उसका इमोशन, उसका एटीट्यूड यहाँ पे बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पे मैं सिंपल एक एग्जांपल लूँगी जिससे आप चीज़ों को रिलेट कर पाएंगे। जैसा कि अभी मैंने कहा प्रीवियस स्लाइड में वैल्यू का एग्जाम्पल देखे, उसी पे हम लोग एग्जीक्यूट करेंगे कि अफेक्टिव डोमेन के अंदर एक क्या-क्या चीज़ें बच्चे सीखते हैं और ब्लूम क्या समझाना चाह रहे हैं अपने इस क्लासिफिकेशन के थ्रू। तो सबसे पहला है रिसीविंग। फॉर एग्जाम्पल, आपने क्लासरूम में बताया कि अपने जो फ्रेंड होते हैं उनका साथ नहीं छोड़ना चाहिए, फ्रेंड के साथ लॉयल होना चाहिए, साथ ही साथ चोरी नहीं करना चाहिए, चोरी करना गलत बात है आपने बताया। यहाँ पे दो चीजें आपने सिखाई, पहला कि फ्रेंड के साथ लॉयल रहो और चोरी करना गलत बात है। बच्चों ने उसके अकॉर्डिंग प्रतिक्रिया किया। जब आप पढ़ा रहे होंगे कि फ्रेंड के साथ लॉयल होना चाहिए तो बच्चे पूछे होंगे क्यों लॉयल होना चाहिए, अच्छा वो मेरे साथ ऐसा करेगा तो ऐसा, मतलब कि बच्चे यहाँ पे प्रतिक्रिया करके चीजों को डिटेल में समझ रहे हैं कि चोरी क्यों नहीं करनी चाहिए, सारी चीजें बच्चे यहाँ पे समझे। अब इन चीजों को समझने के बाद बच्चों ने चीजों को गेन कर लिया, अपने माइंड में रिटेन कर लिया, अपनी फीलिंग्स के साथ जोड़ लिया, अपने इमोशंस इसके साथ जोड़ लिए कि कभी भी फ्यूचर में ऐसा कुछ होगा तो हमको कैसे करना है ना। अब होगा क्या, आपने तो क्लासरूम में पढ़ा दिया, अब इसके बाद रियल लाइफ सिचुएशन में जैसा कि मैंने कहा कि चीजें एज इट इज नहीं आती। अब यहाँ पे ये दोनों ही चीजें एक साथ आ गई स्टूडेंट के सामने कि उसका दोस्त चोरी करने को कह रहा है। अब यहाँ पे उस स्टूडेंट के पास दो ऑप्शन होता है और दोनों ही कंडीशन में एक रूल जो आपने बताया है कि अच्छा है वो ब्रेक होगा। अगर वो अपना दोस्त के साथ चला जाए तो वो चोरी करेगा जो कि गलत है, लेकिन उसी पल वो दोस्त के साथ लॉयल हो रहा है। लेकिन अगर वो चोरी करने से मना कर देगा तो दोस्त के साथ लॉयल नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे अब ये जो बच्चा है अपने रियल लाइफ में खुद से चीजों को ऑर्गेनाइज करेगा और वो एक डिसीजन लेगा, उसे ये चीज करना है या नहीं करना है, अपने दोस्त का साथ देना है या नहीं देना है। तो यहाँ पे बच्चा खुद से डिसीजन लेगा। ये जो डिसीजन लेगा, इसने क्या किया, इस डिसीजन के थ्रू जो चीजें आपने पहले पढ़ाई उसे उसने ऑर्गेनाइज किया अपने अकॉर्डिंग। नाउ चीजों को जब वो ऑर्गेनाइज करता है और एक डिसीजन लेता है, फॉर एग्जाम्पल अब यहाँ पे उस बच्चे ने ये डिसीजन लिया कि मुझे अपने फ्रेंड के साथ लॉयल नहीं रहना है, तो यहाँ पे उस बच्चे ने अपने आप का चरित्र को बिल्ड किया, इसी के बेसिस पे अब वो बच्चा इन फ्यूचर जाना जाएगा। फॉर एग्जाम्पल यदि वो गलत काम करता तो उसे लोग जानते कि ये वही है जो चोरी किया, लेकिन उसने ये डिसीजन लिया कि वो अपने फ्रेंड के गलत काम में साथ नहीं देगा। तो अब इन फ्यूचर हो सकता है कि उसके दोस्त उसे इसी बेसिस पे जाने कि ये धोखेबाज है, लेकिन उसे दुनिया जानेगी कि नहीं ये अच्छा लड़का है, ये गलत काम नहीं करता है। तो यहाँ पे वो जो दुनिया में जाना गया, समाज में जो वो जाना गया, अपनी सोसाइटी में पहचाना गया, अपने इसी ऑर्गेनाइजिंग जो उसने किया, जो चीज़ों का आयोजन किया, उसके बेसिस पे जो एक्शन उसने एग्जीक्यूट किया अपने इमोशंस को स्टेबल करके, तो वही क्या हुआ, इसको एज अ रिजल्ट के रूप में उसके कैरेक्टर में बिल्ड हो गया। तो इस पूरे क्लासिफिकेशन को जब नीचे से ऊपर की ओर एक बच्चा फॉलो करता है तो उस बच्चे की जो फीलिंग है या जो इमोशन है या जो एटीट्यूड है वो प्रॉपरली बिल्ड होता है कि किस कंडीशन में कैसे रिएक्ट करना है, कैसे चीज़ों को डील करना है। बाकी यहाँ पे अगर इस फीलिंग को एजुकेशन से जोड़ेंगे तो यहाँ पे वही बात हो गई कि एक बच्चा का जो इमोशन है, फीलिंग है, एजुकेशन को लेके अटैच्ड होना चाहिए, सो दैट उसे चीज़ें गेन करने में प्रॉब्लम ना हो, वो चीज़ों को बहुत ही अच्छे से इंथुजियास्टिकली गेन करे। नाउ अब हम लोग मूव करते हैं psychomotor डोमेन, यानी कि मनोप्रेरणा का कार्य क्षेत्र। यहाँ पे बच्चे क्या सीखते हैं, स्किल सीखते हैं, कोई भी स्किल जिसके लिए अब क्या होगी, मूवमेंट की जरूरत होगी, यानी कि कोई भी स्किल आपको सीखना है तो मूवमेंट आपको करना ही होगा। इसका एग्जाम्पल आज के हिसाब से हम लोग लेते हैं मोबाइल और चाइल्ड को ऐड करते हुए। जैसे कि एक छोटा बच्चा होता है, वो खाना नहीं खाता है तो मदर क्या करती है, मदर या फिर फैमिली में कोई भी बड़े मेंबर होते हैं उसे फोन में यूट्यूब में एबीसी का सॉन्ग लगाकर दे देते हैं, तो वो बच्चा मजे से देखकर खाना खा लेता है। यहाँ पे बच्चा क्या कर रहा है, चीजों को ऑब्जर्व कर रहा है कि कैसे उसके जो बड़े हैं फोन में क्या-क्या खोले तो ये जाकर ये वाला वीडियो ओपन हुआ। अब क्या होगा, कभी भी बच्चे को खाली फोन मिलेगा तो अब वो क्या करेगा, वो खुद से नकल करके खोलने की कोशिश करेगा। हो सकता है कि ना खोल पाए लेकिन खोलने की कोशिश करते रहेगा, अनुकरण करते रहेगा। इसके साथ साथ अब इस अनुकरण के द्वारा वो क्या करेगा, बार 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 प्रैक्टिस करेगा। अब एक प्रैक्टिस इतनी ज्यादा करेगा कि एक दिन ऐसा आएगा कि वो यूट्यूब को खुद से आइकन देखकर प्रेस करके वीडियो ऑन कर पाएगा। अब जैसे ही उसने चीजों को एडेप्ट कर लिया, अब अपने हिसाब से वो जब मन करेगा वो यूट्यूब खोलकर अपना जो भी एबीसी वगैरह का सॉन्ग है वो अच्छे से सुन सकता है। तो यहाँ इस तरीके से मूवमेंट के थ्रू बच्चे ने मोबाइल में यूट्यूब को खोलना सीख लिया। ना एक और एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ पे देखिए, अगर आप पढ़ रहे हैं, आपको कॉपी पे आपको लिखते हुए एक बच्चा ऑब्जर्व कर रहा है, तो अब वो क्या करेगा, जब भी आप सामने नहीं होंगे, एक छोटे बच्चे की बात कर रही हूँ जो अभी लिखना पढ़ना नहीं जानता, अब वो क्या करेगा, जब भी आपके बुक और कॉपी को देखेगा खाली और आप आसपास नहीं होंगे, वो बुक कॉपी पे लिखना शुरू कर देगा आपके पेन के हेल्प से, इमिटेट करना शुरू कर देगा कि आपने पेन कैसे पकड़ी थी, आप कैसे लिख रहे थे। इस चीज को वो जब जब उसे मौका मिलेगा तब तब वो अप्लाई करेगा, बार बार प्रैक्टिस करेगा। इस प्रैक्टिस के थ्रू एक दिन ऐसा आएगा कि वो इस चीजों को अडेप्ट कर लेगा, ओके पेन ऐसे पकड़ना है और ऐसे लिखना है। लेकिन हो सकता है आप भी उसे अडेप्ट करने में हेल्प करें, हो सकता है आप भी सिखाएं कि A B C D E ऐसे लिखना है, लेकिन नेचुरलाइजेशन के जो प्रोसेस है वहां पे बच्चा पहुंचते पहुंचते वो खुद से चीजों को करने लगेगा। अब हो सकता है आपने उसे ए लिखना ऐसे सिखाया बट उसने ऐसे लिखा, बी ऐसे सिखाया उसने ऐसे लिखा, सी तो चलिए फिर भी सिमिलर हो सकता है, डी आपने वैसे सिखाया बच्चे ने ऐसे लिखा। तो यानी कि बच्चे अपने अकॉर्डिंग चीज़ों को नेचुरली अपने अंदर जैसे वो लेते हैं उस तरीके से वो एग्जीक्यूट करते हुए दिखेंगे। तो यहाँ पे जो ब्लूम की टेक्सोनॉमी है, ऐसा नहीं है कि psychomotor डोमेन अलग से चलेगा या फिर अफेक्टिव डोमेन अलग से चलेगा या फिर cognitive डोमेन अलग से चलेगा। ब्लूम का मानना था कि ये तीनों ही डोमेन यदि पैरेलली ढंग से चले, यानी कि बच्चों में जो डेवलपमेंट है वो एक के बाद एक तीनों ही में एक साथ चले, तो एक बच्चे का ऑलराउंड डेवलपमेंट बहुत ही अच्छा होगा, बच्चा बहुत ही क्रिएटिव, बहुत ही इंटेलिजेंट आगे चल के होगा। This was it for this video lecture. बाकी आप लोगों को कोई भी डाउट हो Teaching Aptitude के इस लेक्चर की सीरीज से रिलेटेड, B.Ed से रिलेटेड या B.Ed स्पेशल एजुकेशन से रिलेटेड, तो आप डायरेक्टली मुझसे Instagram पे कांटेक्ट करिए। मेरी आईडी की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी होगी या फिर सिंपली Instagram पे आप सर्च करिए Delhi Bytes अंडरस्कोर नुपुर। साथ ही साथ एजुकेशन से रिलेटेड कोई भी रिसोर्स मटेरियल हो या फिर कोई भी नोटिफिकेशन हो लेक्चर के रिगार्डिंग या कुछ भी, तो उसके लिए आप नोटिफाई रहने के लिए, अपडेटेड रहने के लिए हमारा Telegram ग्रुप ज्वाइन करिए। इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी होगी। And also follow and connect with us through these social media sites. Links are given in the description box. Stay tuned, stay updated and don't forget to follow your dreams and do comment your views in the comment section. Thank you.